Don't forget to subscribe and press the bell icon to never miss a video from testbook.com.
नमस्कार, स्वागत है आपका Testbook डॉट कॉम में। तो जैसा कि आप लोगों ने टाइटल और थंबनेल में पढ़ ही लिया होगा कि आज हम बात करने वाले हैं भारत के जो प्रसिद्ध किले हैं, जो फेमस फोर्ट्स हैं इंडिया के, उनके बारे में। तो जो लोग गवर्नमेंट जॉब के एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उनका जो जीए है, जीके का पोर्शन होता है, उसमें इस तरह के क्वेश्चंस आ सकते हैं आपके जीए के पोर्शन में कि ये वाला फोर्ट कहाँ पर स्थित है, और इस तरह से फोर्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस भी आपको जीए या जीके के पोर्शन में देखने को मिल सकते हैं आपके गवर्नमेंट एग्जाम जो होते हैं, गवर्नमेंट जॉब्स के लिए जो एग्जाम होते हैं उनमें। तो आइए शुरू करते हैं और जानते हैं कुछ फेमस फोर्ट्स ऑफ इंडिया के बारे में। सबसे पहले हम बात करते हैं रेड फोर्ट। रेड फोर्ट जहां पर हर साल देश के स्वतंत्रता दिवस यानी 15 अगस्त को देश के प्रधानमंत्री झंडा फहराते हैं। सन 1648 में रेड फोर्ट को बनवाया गया था और इसकी जो लोकेशन है वो दिल्ली है और इसको शाहजहां ने बनवाया था। ये, अ, यमुना रिवर के बैंक पर स्थित है। It was designated as a UNESCO world heritage site in 2007 as part of the Red Fort complex. तो रेड फोर्ट कॉम्प्लेक्स के, के पार्ट के तौर पर 2007 में यूनेस्को ने इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट घोषित किया था। और जैसे मैंने आपको शुरू में बताया कि हर साल देश के प्रधानमंत्री यहाँ से ध्वजारोहण करते हैं और देश के नाम संबोधन भी करते हैं। तो ये हो गया रेड फोर्ट। ग्वालियर फोर्ट यानी ग्वालियर के किले की, तो इसको निर्माण 15वीं सेंचुरी में किया गया था और ये मध्य प्रदेश ग्वालियर में स्थित है और इसको बनवाया था राणा मान सिंह तोमर ने। और अगर हम बात करें इसके कुछ स्पेशल फैक्ट्स के बारे में, तो 110 शासकों द्वारा इस पर शासन किया गया है, ruled by the 110 rulers. और ceramic glaze tiles, beautiful motifs and intricate lattice works all the contribute making very appealing structure. यानी इसका जो स्ट्रक्चर है, जिस तरह से इस फोर्ट में काम किया गया है, जिस तरह से इस फोर्ट को बनाया गया है, उस तरह से जो इसका स्ट्रक्चर निकल कर आता है वो काफी अपीलिंग है, काफी अट्रैक्टिव है। तो इसलिए ये इस फोर्ट को काफी अलग बनाता है। तो ये हो गया ग्वालियर फोर्ट। फिर हम बात करते हैं गोलकोंडा फोर्ट की, जो कि हैदराबाद में स्थित है और इसके बिल्ट ईयर के लेके थोड़ा डिस्प्यूट है। तो इसको बिल्ड कराया था काकतीय किंग्स ने, काकतीय जो किंग्स है उन्होंने आप इसको बिल्ड कराया था। और इसका जो नाम है वो नाम आया है got its name from Shepherd's Hill. One can experience an excellent sense of engineering due to the acoustic effects produced when clapping hands heard even a kilometer away. तो ये इसकी खासियत है कि एकॉस्टिक जो इफेक्ट है वो प्रोड्यूस होता है when clapping hands can heard even a kilometer away. तो ये हो गया गोलकोंडा फोर्ट जो कि हैदराबाद में स्थित है। फिर हम बात करते हैं जैसलमेर फोर्ट की। इसका निर्माण 12वीं शताब्दी में किया गया था और ये जैसलमेर राजस्थान में स्थित है और इसका निर्माण कराया था रावल जैसल ने। जैसल रा, रा, रावल जैसल ने इसका निर्माण कराया था। और इन 2013 जैसलमेर Fort along with five other forts of Rajasthan was declared UNESCO World Heritage Site under the Group Hills Forts of India. तो 2013 में इसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया गया। जो राजस्थान में ग्रुप हिल्स फोर्ट्स हैं, जो यूनाइटेड वर्ल्ड हेरिटेज साइट हैं, उसी उसी में इसको दर्जा दिया गया यूनाइटेड वर्ल्ड हेरिटेज साइट का 2013 में। फिर हम बात करते हैं सिटी पैलेस की। इसका निर्माण 18वीं शताब्दी में किया गया था और ये जयपुर में स्थित है और इसका निर्माण कराया था सवाई जयसिंह टू ने। और हम बात करें इसके कुछ फैक्ट्स की, तो amalgamation of various styles of architecture, यानी इसमें अलग अलग तरह का आर्किटेक्चर है, जिसमें मुगल भी है, राजपुताना भी है, यूरोपियन स्टाइल भी है। तो इसका जो आर्किटेक्चर है वो मिक्स मिक्स है, काफी अलग अलग तरह का इसमें आर्किटेक्चर है, जो इसको बाकी फोर्टों से अलग बनाता है। फिर हम बात करते हैं चित्तौड़गढ़ फोर्ट की, और जो कि चित्तौड़गढ़ राजस्थान में स्थित है। और इसमें देखिए कहा जाता है कि इसमें चौरासी वाटर बॉडीज थी, जिस जो कुएँ को और बावरी के रूप में थी, चौरासी वाटर बॉडीज थी, जिसमें पॉन्ड्स थे, तालाब थे, स्टेप वॉल्स थे, तो अलग अलग थी। यानी कि इसमें जो लगभग चार बिलियन लीटर ऑफ पानी की को की भंडारण की क्षमता थी, जिसमें से आप बताते हैं सिर्फ 21 या 22 जो हैं वो बची हुई हैं वाटर बॉडीज। तो ये एक्चुअली फेमस था अपने वाटर कलेक्शन को लेकर, जिस तरह से पानी की भंडारण क्षमता थी उसके लिए काफी फेमस था ये फोर्ट। फिर हम बात करते हैं पानला फोर्ट की, तो ये ग्यारह सौ अठहत्तर में बनाया गया था और ये कोल्हापुर महाराष्ट्र में स्थित है और इसको बनवाया था भोजा टू और आदिल शाह ने। और ये architecture of the fort is Bijapuri style with a peacock motif of Bahmani style. फिर हम बात करते हैं श्री गंगापट्टनम फोर्ट की, जिसका निर्माण चौदह सौ चौवन में कराया गया था और इसकी लोकेशन कर्नाटका यानी कर्नाटका में स्थित है और इसको बनवाया था तिमन्नाना नायका ने और इसको टीपू सुल्तान के प्लेस के नाम से भी जाना जाता है। और inside the fort there are many military religious and civic structures, यानी फोर्ट के अंदर बहुत ही मिलिट्री और सिविक जो स्ट्रक्चर्स हैं वो मौजूद हैं। फिर हम बात करते हैं आमेर फोर्ट की, जिसको आमेर किला भी कहते हैं। ये राजस्थान में स्थित है, जयपुर से थोड़ी दूरी पर ही स्थित है और इसको राजा मान सिंह ने बनवाया था और इसको गेटवे ऑफ राजस्थान के नाम से जाना जाता है। इसके और भी कई अट्रैक्शन है, जैसे दीवान आम, दीवान खास, गणेश पोल, जलेब चौक, सिंह पोल, जय मंदिर, यश मंदिर, सुख मंदिर, शीश महल, शीला देवी टेम्पल और भूल भुलैया। इसके और भी कोई और भी कई अट्रैक्शंस हैं आमेर फोर्ट के। राजा मान सिंह ने इसका निर्माण कराया था और ये राजस्थान में स्थित है। फिर हम बात करते हैं दौलताबाद फोर्ट की, तो दौलताबाद फोर्ट औरंगाबाद महाराष्ट्र में स्थित है और ये जो फोर्ट है ये इसलिए बनवाया गया था, जो अटैकर्स हैं उनको कंफ्यूज करने के लिए इसको बनवाया गया था, क्योंकि इसका जो With its narrow and curve path, इसका जो पाथ है वो काफी नैरो और कर्वी है, जिससे कि जो अटैकर्स हैं वो कंफ्यूज हो जाते थे। और इसका जो मेजर अट्रैक्शन है वो है maze built to baffle attackers. The major attraction of the place is a maze built to baffle attackers. तो ये था दौलताबाद फोर्ट जो कि औरंगाबाद महाराष्ट्र में स्थित है। फिर हम बात करते हैं जूनागढ़ फोर्ट की। इसका निर्माण पंद्रह सौ नवासी से पंद्रह सौ चौरानवे के बीच में किया गया था और ये बीकानेर जो कि राजस्थान राज्य में आता है वहां पर स्थित है और इसको महाराजा राय सिंह ने बनवाया था। अगर हम बात करें इसके कुछ फैक्ट्स की तो described as the paradox between medieval military and meticulous interior. Fort has a number of places and temples made of sandstone and marbles. और तो ये थे कुछ इंडिया के फेमस फोर्ट्स। इसी के साथ इस वीडियो को हम यहाँ पर समाप्त करते हैं। हमने यहाँ पर आपकी देखिए दिल्ली के Red Fort, Gwalior Fort, Amer Fort, City Palace जैसे कई इंपॉर्टेंट फोर्ट्स के बारे में बताया। इसी के साथ इस वीडियो को हम यहाँ पर समाप्त करते हैं और आप लोग अपनी ExamPreparation और एग्जाम रिलेटेड अपडेट लिए Testbook के साथ बने रहिए। हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए and press the bell icon for all the latest update regarding your exam.